आज हम बात करेंगे उन जख्मों की जो कि शरीर पर हो जाते हैं और वो भर नहीं पाते हैं, चाहे कितना भी इलाज करवा लें।
जैसे कोई घाव हो गया, वो कई बार इतना बड़ा हो जाता है, वो भरता नहीं है। एंड पेशेंट्स की कई बार इतनी ख़राब हालत हो जाती है कि उसमें पस पड़ जाती है, स्वेलिंग आनी शुरू हो जाती है। एंड अगर इनका इलाज ना किया जाए तो ये बहुत ज़्यादा गंभीर स्थिति में पहुंचा देते हैं आपको। जब भी आपको कोई इंजरी होती है या कोई wound होता है, आपके अंदर पित्त बड़ा होता है।
नमस्कार, D5 channel hindi देख रहे दर्शकों का मैं वंदना स्वागत करती हूँ। आज हम आए हैं डॉक्टर ठाकुर मोक्ष आयुर्वेदा क्लिनिक पर। डॉक्टर ठाकुर से आज हम बात करेंगे।
धन्यवाद धन्यवाद वंदना जी।
आज हम बात करेंगे उन जख्मों की जो कि शरीर पर हो जाते हैं और वो भर नहीं पाते हैं, चाहे कितना भी इलाज करवा लें वो जख्म वैसे के वैसे ही रहते हैं और बढ़ते जाते हैं दिन पर दिन। चाहे एंटीबायोटिक खा लें, चाहे उस पर कोई दवाई लगा लें, कितना भी इलाज करवा लें वो जख्म कभी भी भरते नहीं हैं, हमेशा बढ़ते ही जाते हैं। तो डॉक्टर नवदीप, आज हम इसी पे बातचीत करेंगे। तो आप हमें बताइए कि जो ऐसे जख्म होते हैं वो होते क्यों हैं और अगर हो भी जाते हैं तो उनको ठीक करने का क्या तरीका है?
नमस्कार सभी दर्शकों को। देखिए, जो आपने ज़ख्म की बात बताई, देखिए हमारी बॉडी में कोई भी ज़ख्म होता है, कोई भी घाव होता है, wound होता है, तो उसके दो कारण होते हैं। एक तो होता है ट्रॉमेटिक कारण, किसी एक्सीडेंटल कारण के कारण, मान लीजिए किसी का एक्सीडेंट हो गया या कोई कट गया, छिल गया, या कोई जलने वाली कोई चीज़ ऊपर गिर गई या कोई बॉडी का पार्ट जल गया जिसके कारण ज़ख्म हो गया। नंबर वन, ये जैसे कोई घाव हो गया, वो कई बार इतना बड़ा हो जाता है, वो भरता नहीं है। एंड पेशेंट्स की कई बार इतनी ख़राब हालत हो जाती है कि उसमें पस पड़ जाती है, स्वेलिंग आनी शुरू हो जाती है एंड वो बड़ी पेनफुल कंडीशन है, उसमें से पस डिस्चार्ज होगा, वो भर नहीं पाएगा एंड इन्फ्लामेशन हो जाती है, रेडनेस रहती है। ये तो रहे जो ट्रॉमेटिक wounds हैं जो, जो कि किसी इंजरी के कारण होते हैं। सेकंड नंबर के जो घाव होते हैं, wounds होते हैं, वो होते हैं जो हमारी बॉडी के अंदर टॉक्सिन्स के कारण होते हैं। जैसे बॉडी में बहुत ज़्यादा टॉक्सिन एकमुलेट हो जाते हैं जो आपके गलत खान पान के कारण होते हैं और जो आपके बॉडी में से टॉक्सिन्स एलिमिनेट होने चाहिए वो जब नहीं होते हैं तो आपके ब्लड में, आपकी स्किन में एकमुलेट हो जाते हैं। तो क्या होगा, फोड़े फुंसियाँ बनते हैं। वो फोड़े फुंसियाँ कई पेशेंट्स में हमने देखा मल्टीपल जगह बार बार बन रहे हैं, एक बार बन गया ठीक हो गया, फिर दूसरी जगह बन जाता है और वो फोड़े इतने ख़राब हो जाते हैं, पक जाते हैं और लेटर ऑन वो घाव में कन्वर्ट हो जाते हैं और वो भी इतने बड़े हो जाते हैं कि वो भरते नहीं हैं, बार बार पेनफुल कंडीशन हो जाती है। फिर बाद में उनमें क्या होता है कि वो पहले अंदर बनते हैं और उसके बाद उनमें इन्फेक्शन होता है और इन्फेक्शन के कारण वो स्वेलिंग हो जाती है, उनमें पस पड़ जाती है। एट the end दोनों एक जैसे ही हो जाते हैं दिखने में और इसी को हम कहते हैं दुष्ट व्रण, यानी कि जो घाव ठीक नहीं हो पाता, और इसी को नॉन हीलिंग अल्सर या non healing wound भी कहते हैं।
क्या ये शरीर के अंदर भी होते हैं या सिर्फ स्किन के ऊपर ही होते हैं?
ये जनरली स्किन के ऊपर ही होते हैं एंड अगर इनका इलाज ना किया जाए तो ये बहुत ज़्यादा गंभीर स्थिति में पहुंचा देते हैं आपको, क्योंकि जैसे जैसे बढ़ते जाते हैं या ठीक नहीं आप हो रहे तो उसमें क्या होगा, ये अगले के अगले टिश्यू को अपने जद में लेना शुरू कर देता है। और कई बार हमने देखा है इन्फेक्शन इतनी बढ़ जाती है, आपकी स्किन आपके मांस को पूरी पूरी कवर कर लेती है। एंड लेटर ऑन हमने देखा है कई बार तो जो नीचे हड्डी होती है, हमारी बोन होती है पेशेंट की, वो wound के नीचे की जो बोन है वो भी इन्फेक्ट हो जाती है। इस, इसको ऑस्टियोमाइलाइटिस कहते हैं। और अगर फिर भी पेशेंट का सही से ध्यान ना रखा जाए या इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ जाए तो कई बार अब वो पूरा का पूरा ऑर्गन ख़राब हो जाता है। कई बार एम्प्यूटेशन यानी कि ऑर्गन को कटवाना ही पड़ता है ताकि मरीज़ की जान बचाई जा सके। तो बड़ी ही पेनफुल कंडीशन है। कई बार हमने देखा है बार बार एंटीबायोटिक्स खाते हैं पेशेंट, फिर भी नहीं ठीक हो पाते हैं, बार बार उसमें पस पड़ रही है एंड कई बार स्किन ग्राफ्टिंग भी करवानी पड़ जाती है। तो ये बड़ी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन है, बहुत ज़्यादा पीड़ादायक सिचुएशन है जिस पेशेंट को होती है ये। एंड इसको जितना जल्दी ठीक कर लें उतना अच्छा है।
इसे ठीक करने का क्या तरीका है?
देखिए, जैसे wound दो तरह के हैं, उसी तरह इलाज भी दो तरह का है। पहली चीज़, अगर आपको ट्रॉमेटिक wound है, अगर वो इंजरी के कारण हुआ है आपको, मान लीजिए कोई कट गया, छिल गया, जल गया, अगर इस कारण हुआ है तो, और अगर आपने बहुत ज़्यादा एंटीबायोटिक्स खा लिया वो ठीक नहीं हो पा रहा, तो फिर आपने क्या करना है, अपनी डाइट के ऊपर ध्यान देना है। जब भी आपको कोई इंजरी होती है या कोई wound होता है, आपके अंदर पित्त बड़ा होता है। पित्त एक अग्नि तत्व है जिसके कारण आपको जलन होती है, सेक निकलता है, और जब उसमें कफ भी बढ़ जाता है तो उसमें मवाद भी पड़नी शुरू हो जाती है। तो एक तो आपने ऐसी कोई चीज़ नहीं खानी जो आपकी बॉडी में हीट जनरेट करे, जैसे बहुत ज़्यादा मिर्ची वाली चीज़ें या स्पाइसी चीज़ें आप ना खाइए। आप ऐसा आहार लीजिए जो कि आपकी बॉडी में ठंडक दे, शीतलता प्रदान करे, ऐसी चीज़ खाएं। ये जो आपके दुष्व्रण है इनको ठीक करने के लिए आपको एक बहुत अच्छी टिप बता रहा हूँ। आपने क्या करना है, आपने एक लीटर के करीब पानी लेना है और 50-100 ग्राम के करीब आप नीम की पत्तियाँ ले लीजिए और साथ में आप 20 के ग्राम के करीब हल्दी ले लें। इन सबको आप अच्छे से मैश करके एक लीटर पानी में अच्छे से बॉईल कर लीजिए। उसे बॉईल करके जब वो कोसा हो जाए, गुनगुना हो जाए, उसे छान लेना है आपने। उस छने हुए पानी से आपने डेली अपने जो आपका घाव है, आपका ज़ख्म है, उसे आपने डेली ऐसे धार बना के उसके ऊपर गिराना है, उसे वॉश करना है, क्लीन करना है। आप देखेंगे आपकी जो मवाद पड़नी पड़ती थी वो आपके ज़ख्म ठीक होना शुरू हो जाएंगे, उनके अंदर जो रेडनेस थी वो कम होना शुरू हो जाएगी। तो आप ये डेली रूटीन में आप कर सकते हैं। एंड जो पेशेंट्स जिनको फोड़े फिंसियाँ होते हैं उनके लिए ये है कि वो नीम को काढ़े के फॉर्म में पीना शुरू करें। उन पत्तियों को बॉईल करके आप उनको ग्रीन टी की फॉर्म में पीना शुरू कीजिए, क्योंकि उसमें टॉक्सिन्स आपके ब्लड के अंदर हैं और वो अगर आपके टॉक्सिन्स ठीक होना शुरू हो जाएंगे, आपकी बॉडी से एलिमिनेट होना शुरू हो जाएंगे, तो आपकी फोड़े फिंसियाँ होंगी नहीं जो आपको घाव बनाएंगे।
पुराने बुज़ुर्ग जो होते हैं वो ये भी कहा करते थे कि आप नीम की पत्तियों को घिस करके वो फोड़े फुंसी पे लगा लें तो वो भी ठीक हो जाते हैं।
जी बिल्कुल, नीम एक बहुत ही एंटी माइक्रोबियल फंक्शन देता है। जहाँ भी आपको घाव होता है आप उस पर लगा सकते हैं, लेकिन अगर आप इसे बॉयल करके लगाएंगे तो वो ज़्यादा अच्छा डिसइनफेक्टेंट का काम करेगा और आप क्लीन करेंगे तो अंदर तक जहाँ तक भी इन्फेक्शन होगी वो उसे क्लीन करेगा।
क्या इसके अलावा भी कोई और उपचार है फोड़े फुंसियाँ घाव ठीक करने का?
देखिए, अगर आपको बार बार फोड़े फुंसियाँ हो जाते हैं जो घाव में परिवर्तित हो जाते हैं, आपने ध्यान रखना है आपका पेट डेली साफ होना चाहिए। अगर आपको कॉन्स्टिपेशन रहती है तो आपके जो मल हैं, जो आपकी बॉडी में गंदगी है, वो बाहर नहीं निकल पाती है, तो आप डेली त्रिफला लेना शुरू करिए। त्रिफला से क्या होगा, आपका पेट साफ होना शुरू हो जाएगा, आपकी बॉडी के टॉक्सिन्स बाहर निकलना शुरू हो जाएंगे। और अगर आपकी बॉडी में पित्त बहुत बढ़ा हुआ है, आपको बहुत सेक निकलता है आपके शरीर से, तो उसकी जगह आप त्रिफला की जगह गुलकंद का सेवन भी कर सकते हैं। आप डेली एक चम्मच गुलकंद शाम को लेना शुरू कीजिए, इससे भी आपका पेट साफ होना शुरू हो जाएगा। और दूसरी बात, आपकी ब्लड में टॉक्सिसिटी नहीं होनी चाहिए, तो उसके लिए जैसे मैंने बताया नीम के पत्तों का काढ़ा आप पीना शुरू कर सकते हैं और इससे भी आपकी ब्लड की टॉक्सिसिटी कम होगी और आपका ब्लड प्योरिटी होगी और उससे क्या होगा, आपको फोड़े फुंसियों की समस्या नहीं होगी। अगर आप वो ही नहीं होंगे तो नेचुरली आपको आगे घाव भी नहीं बनेंगे।
non-healing wound यानी कि जख्म जो हो गए हैं, उन जो कि हील नहीं हो रहे हैं, उनको ठीक करने के लिए हम और क्या कर सकते हैं?
देखिए, बहुत ही एक चमत्कारी औषधि होती है विधारा। जी हाँ, विधारा के पत्ते जो हैं वो बहुत अच्छा काम करते हैं wound healing में। विधारा के चार पांच पत्ते लेने हैं आपने, डिपेंडिंग अपॉन को wound कितना बड़ा है, तो पाँच या दस पत्ते अप्रॉक्सीमेट काफ़ी रहते हैं। तो आपने उनको अच्छे से वॉश कर लेना है, उनका रस निकाल लेना है। आप पहले नीम और हल्दी का जो काढ़ा बनाया था उससे पहले आप वॉश कर लें, जब वो ड्राई हो जाता है तो उसके बाद आप विधारा के पत्तों का रस उसके ऊपर लगाएं। आप देखेंगे जो मार्जिन्स होते हैं ना wound के, जो ज़ख्म की जो किनारियाँ होती हैं वो धीरे धीरे भरना शुरू हो जाएंगी, वो जो मोटाई होती है वो कम होना शुरू हो जाएगी, वो धीरे धीरे आपका घाव भरना शुरू हो जाएगा। इसके अलावा आप डेली आंवला और चुकंदर का जूस पीना शुरू कीजिए। आंवला और चुकंदर भी बहुत अच्छे पित्तशामक हैं और आपकी बॉडी से हीट को एलिमिनेट करते हैं। और इसके अलावा आप डेली गुलाब का पानी पीना शुरू कीजिए। गुलाब का पानी कैसे पीना है आपने, गुलाब की कुछ पत्तियां लेनी है, फूल की पत्तियां, उसको आप रात को जस्ट पानी में भिगो के रख दीजिए ढक के, एंड सुबह आपने उसे छान के पी लेना है। तो इन चीज़ों को अगर आप फॉलो करते हैं तो आपकी बॉडी में क्या होता है, एंटीऑक्सीडेंट्स बढ़ते हैं, जो आपकी बॉडी में जो हीलिंग है, जो आपके टिश्यूज़ डेड हो रहे हैं वो कम होना शुरू हो जाएंगे और आपके नए टिश्यूज़ बनना शुरू हो जाएंगे, जिससे कि आपके जो घाव हैं जो नहीं भर पा रहे थे वो जल्दी से भरना शुरू होंगे और आप जल्दी से स्वस्थ होंगे और आपको आगे कोई फर्दर कॉम्प्लिकेशन नहीं होगी।
शुगर पेशेंट जो होते हैं उनके घाव भी बहुत देरी से भरते हैं, तो उन्हें आप क्या टिप देना चाहेंगे?
देखिए, शुगर पेशेंट्स में क्योंकि शुगर ज़्यादा होती है इसलिए उनकी हीलिंग नहीं हो पाती है और उन, उनमें इन्फेक्शन होने का ज़्यादा डर रहता है। और ऐसे केसेस में हमने देखा है कई बार गैंग्रीन तक बन जाती है, जहाँ पे कई बार फुट काटना पड़ जाता है। तो ऐसे पेशेंट्स में हमें शुगर का भी ध्यान रखना है कि शुगर बहुत ज़्यादा ना बढ़े, तो ऐसे पेशेंट अपनी शुगर का ध्यान रखें, ज़्यादा लेवल्स ना बढ़ने दें और अपने पैरों का ख़ास तौर पे ध्यान रखें, पैरों को कवर करके रखें और बचें कि कोई आपके पैर में इंजरी ना हो। और शुगर के पेशेंट्स में हमने देखा है कि सहजन के जो पत्ते होते हैं, सहजन के पत्तों का काढ़ा अगर आप डेली पीना शुरू करते हैं तो वो भी आपकी wound की हीलिंग भी करता है और साथ साथ आपको एक और पॉजिटिव बेनिफिट मिलेगा उसका, वो आपके शुगर लेवल्स को भी ऑप्टिमम मात्रा में रखता है। तो जो शुगर के पेशेंट्स हैं वो सहजन का काढ़ा डेली पी सकते हैं, तो उससे भी आपको जो आपका wound है उसमें काफ़ी लाभ मिलेगा।
डॉक्टर नवदीप ठाकुर, आपने हमें बहुत ही महत्वपूर्ण बातें बताई, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
थैंक यू, नमस्कार।
अगले एपिसोड में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।